नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों दोस्तों आज हम डिस्कस करेंगे Google Meet एप्लीकेशन के बारे में। Google Meet जिस प्रकार से आप लोग जूम मीटिंग अटेंड करते हो, सेम वे में एक एप्लीकेशन है Google Meet, जिसको आप फ्री में यूज़ कर सकते हैं। सबसे बड़ी चीज़ ये, जूम की तरह Google Meet एप्लीकेशन को आप फ्री में यूज़ कर सकते हैं। जो भी आप, अगर आप स्टूडेंट्स हैं, टीचर्स हैं, पेरेंट्स हैं, या आप नेटवर्कर हैं, या आप बिजनेसमैन हैं, सभी प्रकार के जो यूजर्स हैं इस एप्लीकेशन को यूज़ कर सकते हैं। मैक्सिमम 250 मेंबर्स इसमें Join हो सकते हैं। लाइव आप प्रेजेंटेशन दे सकते हो, वीडियो चैट कर सकते हो, सब कुछ कर सकते हो यहाँ पे आप Google Meet की एप्लीकेशन के द्वारा। और Google Meet को आप मोबाइल में भी यूज़ कर सकते हो और लैपटॉप डेस्कटॉप में भी। तो आज मैं यहाँ पे इस वीडियो में आपके साथ डिस्कस करूँगा Google Meet एप्लीकेशन को मोबाइल के अंदर किस प्रकार से यूज़ किया जाए। ओके, तो सबसे पहले आपको गूगल प्ले स्टोर पर जाना है और Google Meet एप्लीकेशन के ऊपर क्लिक करना है। जैसे ही आप Google Meet एप्लीकेशन के ऊपर क्लिक करेंगे, उसको आपको अपने फ़ोन के अंदर इंस्टॉल करना है। ठीक है, तो फ़ोन के अंदर इंस्टॉल करने के बाद इसमें कुछ सेटिंग्स होते हैं। अगर आपको Google Meet का जो Link है वो किस प्रकार से प्राप्त होता है, उसके ऊपर आप क्लिक करते हैं तो डायरेक्ट आप Google Meet में आप किसी भी मीटिंग्स में Join हो सकते हैं, वेबिनार्स में Join हो सकते हैं। सबसे बड़ी बात यह है। और आप जो चीज़ें जूम एप्लीकेशन के थ्रू करते हैं सेम आप यहाँ पे कर सकते हैं। तो यहाँ पे ओपन करना है आपको। ठीक है, जैसे ही आप यहाँ पे ओपन करोगे तो ये एप्लीकेशन ओपन हो जाएगी। फिर नेक्स्ट जो स्टेप है इसमें कंटिन्यू का स्टेप है, तो आपको कंटिन्यू स्टेप्स के ऊपर क्लिक करना है यहाँ पे। ठीक है, जैसे कंटिन्यू के ऊपर स्टेप्स पे क्लिक करेंगे आप तो अलाउ करना है यहाँ पे। ओके, Google Meet को अलाउ करना है। जो भी अगर आप इसको परमिशन नहीं देंगे तो यहाँ पे दिक्कत होगी। ठीक है, तो नेक्स्ट इसको अलाउ करना है। जैसे अलाउ करेंगे आप तो allow Meet to record audios, audio यहाँ पे आपको अपना अकाउंट क्रिएट करना है दोस्तों। सबसे पहले जैसे ही आप ऐड अकाउंट पे क्लिक करते हो, आपके मोबाइल के अंदर जो भी एग्जिस्टिंग जीमेल है उससे आप लॉगिन कर सकते हो या दूसरे ईमेल डाल के आप ऐड अकाउंट क्लिक कर सकते हो। जैसे ही आप क्रिएट अकाउंट करोगे तो क्रिएट अकाउंट का जो ऑप्शन दे रहे हो यहाँ पे आपको क्लिक करना है, for myself to manage my business. तो तो for myself to manage my business, तो किसी में भी आप क्लिक कर सकते हो। तो मैं यहाँ पे चेक कर रहा हूँ फॉर my self. Okay, जैसे ही फॉर my self के ऊपर हम क्लिक करेंगे तो आगे इस प्रकार का ऑप्शन आएगा और वहाँ पे आपको अपना जो डिटेल्स है वो फिलअप करना है। ठीक है, फर्स्ट नेम और लास्ट नेम। तो यहाँ पे फर्स्ट नेम मैं लिख रहा हूँ, ओके, और लास्ट नेम मैं आप यहाँ पे लिख रहा हूँ।
इस प्रकार से आपको नाम लिखना है अपना, फिर नेक्स्ट करना है। और उसके बाद आपको अपना जो डेट ऑफ बर्थ है वो लिखना है, जो भी है, ठीक है। तो जो भी आप अपना डेट ऑफ बर्थ लिख सकते हैं, जो आपका एग्जैक्ट जो डेट ऑफ बर्थ है, ओके, या अलग भी लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। मेल या फीमेल सेलेक्ट करना है आपको, ठीक है। अपना डेट ऑफ बर्थ डाल करके आपको बेसिक इन्फॉर्मेशन यहाँ पे डाल करके आपको मेल या फीमेल सेलेक्ट करना है, फिर नेक्स्ट पे क्लिक करना है। जैसे आप नेक्स्ट पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपको पिक ए जीमेल एड्रेस और क्रिएट your own account, ठीक है। तो इस प्रकार से ये है create your own Gmail address. तो यहाँ पे आपको अपना जीमेल एड्रेस करना है, ओके। तो जैसे मैं क्रिएट जीमेल एड्रेस के ऊपर क्लिक करूँगा तो वहाँ पे आपको क्लिक करना है क्रिएट जीमेल एड्रेस, ठीक है। क्रिएट ए जीमेल एड्रेस या यूज़ मोबाइल, तो आप यहाँ पे कोई भी चीज़ यूज़ कर सकते हो, ठीक है। तो मैं यहाँ पे कोई भी नया एड्रेस क्रिएट कर सकता हूँ, जी meet, okay, next G meet Rathore, okay. देखते हैं ये, तो दो बार यहाँ पे आपको अपना पासवर्ड डालना है। जैसे पासवर्ड डाल लेंगे तो यहाँ पे आप नेक्स्ट कीजिए। जब नेक्स्ट करोगे तो add your phone number, phone number add करने के लिए reset your password if you forget, receive video calls message, how it works, ये सारी चीज़ें हैं, okay. Add your phone number, if you like to you can add this phone number to your account for use across Google ad service. तो मैं इसको स्किप कर देता हूँ इस ऐप को, ठीक है। मैंने स्किप कर दिया यहाँ पे। जैसे स्किप किया है तो उसके बाद ये एक प्रोफाइल यहाँ पे आ गया है, ठीक है, ओके। तो नेक्स्ट करता हूँ अब मैं यहाँ पे जी मीट राठौड़ के नाम से मैंने बनाया है। अब नेक्स्ट कर रहा हूँ यहाँ पे। जैसे मैं नेक्स्ट करूँगा तो ये जो टर्म्स एंड कंडीशन है वो एग्री करना पड़ेगा मेरे को यहाँ पे, तो यहाँ पे हम एग्री करेंगे, ओके। जैसे एग्री करेंगे तो यहाँ पे आपका अकाउंट क्रिएट हो चुका है और उसमें आप लॉगिन कर सकते हैं और Google Meet की कोई भी एप्लीकेशंस आप यूज़ कर सकते हैं और यहाँ से राइट। तो, तो सबसे पहले तो आपको वीडियो ऑफ करना है। यहाँ पे आप अपना खुद का वीडियो ऑफ कर सकते हैं यहाँ पे, ओके। या जो वॉइस है आपकी वो यहाँ पे बंद हो जाएगी और जैसे पे क्लिक करेंगे रेड मार्क आएगा तो यहाँ पे आपकी वॉइस चली जाएगी। योर मीटिंग्स प्लस के ऊपर यहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपका चिन्ह है से आप यहाँ पे मीटिंग ऐड कर सकते हैं। और यहाँ पर आने के बाद आप जो Link है मीटिंग का वो शेयर कर सकते हैं, direct share to you, share to inviters, right. इस पे आकर के आप शेयर कर सकते हैं इस Link को, जो कि बहुत ही अच्छे तरीके से आपको यहाँ पे बताया गया है। ओके, नेक्स्ट इसको क्लोज करिए। किसी को चैट पे मैसेज करना है तो इस पे क्लिक करके आप यहाँ पे मैसेज कर सकते हैं किसी बंदे को। और ये सेंटर में जो दे रहे हैं यहाँ पे आप हाय हेलो करके लिख सकते हैं अपना मैसेज। ओके, हाय किया और राइट साइड में जो भी है इस पर क्लिक करोगे तो ये मैसेज आपका चला जाएगा। और ये जो आई देख रहे हो, आई के ऊपर क्लिक करोगे तो आप यहाँ पे आप अपना जो Link है वो दिखेगा और इसको शेयर कर सकते हैं कहीं भी। इस Link के ऊपर जो भी लोग Join करेंगे वो यहाँ पे आप ऐड करते चले जाओगे सभी को। तो इस तरीके से आप अपना नाम यहाँ पे कर सकते हैं। और अगर आपको प्रोफाइल फ़ोटो, प्रोफाइल फ़ोटो भी यहाँ पे लगा सकते हैं, ठीक है। जो ऊपर दिख रहा है तीन, इसमें आप क्लिक कीजिए।